नमस्कार, पोल खोल पोस्ट में आपका स्वागत है और आप देख रहे हैं सीधी लाइव। मैं हूं आपके साथ शमशीर आलम। बकाया करों की वसूली के लिए नपा ने शुरू किया अभियान, पूरे माह चलेगा अभियान। वार्ड वार निर्धारित किए गए प्रभारी, दिनांक वार निर्धारित की गई तिथि, करोड़ों के संपत्तिकरण सहित अन्य कर बकाया। नगर पालिका परिषद सीधी अंतर्गत शहरी क्षेत्र में घर बनाकर रहने वाले लोगों पर बकाया दो करोड़ से अधिक विभिन्न कर की वसूली के लिए नपा द्वारा अभियान शुरू कर दिया गया है। एक जनवरी से शुरू किया गया यह अभियान पूरे माह तक चलेगा। इसके लिए दो दल प्रभारी बनाए गए हैं। दल क्रमांक एक का प्रभारी राजस्व निरीक्षक बब्बू डशाह तथा दल क्रमांक दो का प्रभारी उप राजस्व निरीक्षक पवन कुमार सिंह को बनाया गया है। इसके साथ ही वार्ड वार शिविर स्थान व दिनांक के तय किए गए हैं। उम्मीद जताई जा रही है कि उक्त शिविरों के माध्यम से बकाया राशि काफ़ी वसूली हो जाएगी। शिविर के बाद भी बकाया कर जमा न करने वालों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई की तैयारी की जा रही है। मरीजों को ले आ रही एंबुलेंस वाहन रास्ते में हो रही खराब, हफ्ते दौड़ रहे जिला चिकित्सालय से लेकर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों में लगे एंबुलेंस वाहन। सिहावल से आ रही एंबुलेंस वाहन सम्राट चौक के पास हुई खराब। मरीजों को तुरंत चिकित्सा सुविधा दिलाने में मददगार एंबुलेंस खुद बीमार है। जिले में संचालित हो रही अधिकांश एंबुलेंस तीन लाख किलोमीटर तक चल चुकी हैं। इसके बाद एंबुलेंस को कंडम मान लिया जाता है। इसके बावजूद एंबुलेंस की गाड़ियाँ दौड़ रही हैं। पुरानी होने के चलते कई बार खराब भी हो जाती हैं, जिससे मरीज की जान को भी खतरा है। फिर भी बदलने को लेकर कंपनी स्वास्थ्य प्रशासन की ओर से कोई गंभीरता नहीं बताई जा रही है। कंपनी के द्वारा भी लगाई गई 108 एंबुलेंस सेवा की बीमार हो चुकी है। स्वास्थ्य प्रशासन के द्वारा बदलने के लिए कई बार कंपनी को कहा जा चुका है। इसके बाद भी पुराने वाहन से मरीजों को ढोया जा रहा है। पूजा अर्चना के साथ हुई नए वर्ष की शुरुआत, दिन भर चलता रहा बधाइयों का दौर। शहर के मंदिरों में दिन भर लोगों की लगी रही भीड़। शहर के पार्कों में युवक युवतियों ने पहुंचकर मनाया नए साल का जश्न। दिन भर मौसम रहा खराब, रिमझिम बारिश के बीच नए वर्ष का आगाज। नए वर्ष 2020 का आगाज बुधवार को खराब मौसम के साथ हुआ। सुबह से जहां आसमान में बादल के साथ घना कोहरा छाया रहा, वहीं दोपहर बाद से रुक रुक कर दिन भर रिमझिम बारिश का दौर चलता रहा। बारिश के कारण ठंड का असर भी ज़्यादा रहा। इसके बावजूद लोग घरों से बाहर निकलने और दिन भर एक दूसरे को नए वर्ष की बधाई देते दिखे। देर रात से ही मोबाइल फ़ोन में व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर व एसएमएस के माध्यम से बधाइयों का दौर शुरू हो गया था, जो बुधवार को दिन भर जारी रहा। नए वर्ष की शुरुआत लोग पूजा अर्चना के साथ करना ज़्यादा मुनासिब समझ रहे थे, जिसके चलते शहर के सुनांचल बस स्टैंड के सामने स्थित हनुमान मंदिर, पूजा पार्क स्थित गणेश मंदिर, साईं मंदिर, गायत्री मंदिर में पूजा अर्चना करते दिन लोगों का जमावड़ा लगा रहा। शहर के साईं मंदिर व उत्तर करौंदिया स्थित पंचमुखी हनुमान मंदिर में भंडारे का भी आयोजन किया गया।
न्यायालय का फैसला, मारपीट के प्रकरण में नौ आरोपियों को दो दो साल का कठोर कारावास, जमीनी विवाद को लेकर की गई थी मारपीट। जमीनी विवाद के प्रकरण में मारपीट कर उपहित कारित करने वाले नौ आरोपियों को जिला न्यायालय के तृतीय अतिरिक्त न्यायाधीश द्वारा दो दो वर्ष के कठोर कारावास व छः छः सौ रुपये के दर अर्थदंड से दंडित किया गया है। संविदा कर्मियों स्वास्थ्य कर्मी शासन को लगा रहे चूना, नहीं जमा किया वर्षों से भवनों का किराया। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र मझौली में आधा दर्जन संविदा कर्मी शासनिक बने हुए एक एफ टाइप के भवनों में अपना निवास बना रखा है, लेकिन वर्षों से किराए के नाम पर फूटी कौड़ी तक जमा नहीं किया गया। ऐसा कर शासन को लाखों की चपत लगाई गई है। उल्लेखनीय है कि एफ टाइप के बने आवासीय कमरे नियमित कर्मचारियों के लिए स्वीकृत किए जाते हैं। अगर उसमें संविदा कर्मी निवास बनाते हैं तो उन्हें नियमित प्रति माह निर्धारित किराया का राशि जमा करना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं किया कर प्रशासन की आंखों में धूल झोंका जा रहा है, जो बिना वरिष्ठ अधिकारियों के संरक्षण में संभव नहीं है। इतने गंभीर मामले में भी जिम्मेदार मूक दर्शक बने हुए हैं।
और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें, जिससे नई अपडेट आपको समय समय पर मिल सके।